नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल विने यार्पी में आज हम आपको बताएंगे मिल्कमेन सॉफ्टर के जो भी नए अपडेट्स आए हैं बहुत टाइम पहले अपने एक वीडियो आई थी निव अपडेट्स के लिए एक आदे महीने पहले तो हमें डेली तो आपडेट्स वैसे आते रहते हैं हम ऐसे होता है कि एक दो महीने के बाद सारे अपडेट्स की कठी वीडियो पना लें तांकि आप लोगों को पता चलता रहें और आपके बास वो अपडेट्स मिलते रहें जिन भाइयों को पता नहीं अपने मिल्कमेन सॉफ्टर के बारे में पूरा सॉफ्टर ही आपको उस लेंगोई में चल पड़ेगा आपको इंग्लिश नहीं आती है हिंदी नहीं आती है आपको अपनी लोकल लेंगोई में हो जाएगा और आप सॉफ्टर में अपना सेल परचेज दस दिन का हिसाब समरी लेजर पास्बुक सारा कुछ देख सकते आपने किसमर को परेजना है जो उफटर के उफ्टर के दर हो जाते हैं आएजये चलते हैं अमेयं सॉफटर के अपड़ेट्स की तरफ है southern डाउनलोड नहीं है तो उपर आई बटन पर आपको शो हो रहोगा किस तरह से डाउनलोड करना है आई बटन पर क्लिक करके चेक कर सकते हो किस तरह से आपने सॉफ्टर को डाउनलोड करना है आपके पास डाउनलोड करने के बाद आपके पास यहां पर आ जाएगा जो मतलब क करता ही जैसे आपने यहां पे बुक में जाके एक नहीं अपना फार्मिर बना लेना है अपने इसके रिगार्डिंग भी वीडियो बनी हुए है किस तरह से आपने फार्मर बनाने है से इंट्रें कैसे करनी है वो भी अपनी चैनल पर वीडियो अपरेटर है उसको भी आप जा यह 5 से शुरू हो रहा है, यह 8 से शुरू हो रहा है, हमारा तो कम से शुरू होता है, तो setting में जाके आप यहाँ पे इसको कम ज़ल कर सकते हैं, minimum 5 रखा हुआ है, और maximum जो SNF है वो 8 रखा हुआ है, CLR बग्यारा करना है, enter मारोगे, यहाँ पे CLR चल जाएगा, CLR 26 ताई 25 से शुरू होता है, सारे system software के अंदर maintain है, इसके regarding भी अपने चैनल पे वीडियो बनी हुए rate list वाली, वो भी आपको मिल जाएगी, उसको भी आप चेक कर सकते हूँ, आई हम चलते हैं, सबसे new जो update है, अपना क्या है, कि setting के अंदर हमने यहाँ पे hide rate in purchase के option लगा दिये, क्या होता था ना, कैसे, आप की computer की screening के पास ही farmer भाई आयते हैं, वो बोलते हैं कि हाँ जी, उनको कम बगएरा rate करके ले लेते हैं, और उनको दिखाना नहीं होता है, भी क्या rate से उनके दूदली है, ठीक है, तो कई जगा पे इस चीज की demand थी था, हमने इसको operate किया है, हाइड rate हम जो आपने टिक कर देना है, setting में जाके आपने यहाँ पे, हाइड rates वाली option को टिक कर दोगे purchase में, तो automatically जब आप यह purchase open करोगे, milk वाली purchase होती है यह, तो यहाँ पे देखो, hide option हट जाएगी, पहले आपने देखाऊगा, आरी होगी, enter मारेंगे, जहाँ पे जैसे आप एक नंबर से दूद ले रहे हो, तो automatically देखो rate list में हमने rate डा रहा था, automatically rate आ गया, तो यहाँ पे show नहीं हुआ भी उससे प्रती लिटर हमने, कितना rate लिया, भी एक लिटर का उससे हमने, कितना rate लिया, उसने net amount दिखा दिया, अगर आप यह, hydrate वाला हटा दोगे, तो आपके बास महाँ पे show होने लग जाएगा, प्रती लिटर आपने rate लिया है उससे, तो यह भी एक बहुत ही बड़ी ए system company ने आपको करके लिया है, देखो यह सारा आपके बास आगया, 45-45 पैसे आपने लिया है, बहुत ही बड़ी ए system है, बहुत ही बड़ी ए तरीके से आपको update करके लिया है, second update की तरफ चलते हैं, second date में क्या होता है कि अपने जो farmer भाई हैं जलदिन का हिसाब बनाते हैं, हिसाब बनाते वक्त वो क्या करते हैं जो अपनी परानी इंटरी डली होते हैं उसको डिट कर लेते हैं, परचेज रजिस्टर में वो इंटरी का जो है amount और quantity कुछ और शो हो रही होती है, leisure में कुछ और शो हो रही होती है और bill में कुछ और शो हो रही होती है, जो अपने नई भाईयां उन भाईयों को समझ में निया रहा होगा यह क्या बोल रहा हूं मैं, और 8.2 SNF है तो इसका जो है रेट वगारा नहीं आया यहां पर क्योंकि हमने डाला नहीं हुआ वहां पर मैं आपको एक बार डमी वैसे इंट्री विरा चड़ा के लिखा देता हूं, जो भी आपने लास डेट आपने चलानी है, 15 दिन का हिसाब करना है, एक से 15, 15 से 30, तो यहां पर उपर बिल्कुल लास डेट आईगे जिस दिन आप हिसाब कर रहे हूं, वह बिल डेट आगी है, और नीचे डालनी हैं जहां से आप शुरू कर रहे हूं, 20 त्रीक से लेके 30 हम खतम कर रहे हैं, उक्के कर दोगे, जनेरेट बिल पे कर दोगे, तो यह आपके बिल बन जाएंगे, बिल बनने के बाद यहां पर आपने बिल बुक में आ जाना है, बिल बुक में आ जाने के बाद यहां पर आपने 20 से लेके 30 तरीक से लेक्ट करके उक्के कर देना है, त करोगे तो वह इंट्री आपकी डिलीट नहीं होगी देखो यह इंट्री ऐसी पड़ी है ना ही यह इंट्री यहां पर डिलीट होगी क्या होता था कि डाटा मिसमैच हो जाता था मिसमैच का मतलब क्या है कि वह बाई पता नहीं चलता था कुछ क्या कर लेते थे वह सारा देखो यह आपका कुछ भी नहीं होगा देखो आगे नहीं बढ़ेगा क्योंकि से बटनी हटा दिया हमने तो बहुत ही बड़ी अपडेट किया है तांकि आपका सारा कुछ मेंटेन रहे सिंपल रहे बहुत सारे जुगार लगा के साफ्टर में सब कुछ खराब कर लेते हैं तो वह ऐसे नहीं करना है प्रॉपर चलाने तो हमने इसको बंद कर दिया तांकि अपने साफ्टर के डाटा अंदर मिस मैं चना हूँ बहुत ही बड़ी है यह भी अपना सेकि शिष्रा जाने पड़ते हैं तो हमने एक बहुत ही बड़ी सिस्टम क्या कर दे कि आ याप इसका बंद पासवरड है तो इसके अंदर आप अलग से अपने जो है फार्मर वगएरा बना सकते हो अगर आपके वही वाले फार्मर है तो आपका import export करके इस company में आ जाएंगे यह भी बहुत बड़ी एक update कर दिए कि आप यहां पे 10-15-20 जितनी मर्जी company आप यहां पे लगा सकते हो कोई issue वाली बात नहीं है फोर्थ update जो है अपना यहां पे क्या है जब आप license ले तो हमसे तो कई बाइयों को पता नहीं चलता है कि उनका license number क्या है जाब वो support के लिए call करते हैं हमारी टेम आउनको पूछे कि license number क्या है वो बोलते है सर हमें तो पता नहीं है तो हमने यहां पे जब आप login करोगे यहां यहां पे जब आपका software register हो जाएगा तो आपका license number और पार्टनर कोड़ आ जाएगा क्या बंदे से पार्टनर कोड़ से आपने लिया है क्या पार्टनर कोड़ है और क्या license number वह आपके बास यहां पे शोग नहीं लग जाएगा यह भी बहुत ही बड़ी है कि अपने प्रॉलम आये थी जैसे प्रॉलम क्या है उनके डेट कुछ और होती थी तो सौफ्टर लॉगिन कर पाता था वह एर्र देता था तो हमने इस एर्र कोई हटा दिया है तांकि अगर आपका कोई भी डेट फॉर्मेट और हो तो आपका सौफ्टर लोगिन हो जाए बाईयों को प्रशान ही ना करनी पड़े और प्रशान ना हूँ आप जैसे मैं आपको करके दिखाता हूं कोई और डेट फॉर्मेट से हम लॉगिन करते है जैसे स्पोज करें यहां पर हमने डेट फॉर्मेट जैसे डी डी एम यह सई फॉर्मेट है मैं यह डेट फॉर्मेट करके इसक अपना software login हो गया अब यह automatically जब आप software close करेंगे देखेंगे कि देखो अपना जो date है आपकी proper वे से आपकी यह correct हो जाएगी जैसे आपकी पहले date थी वो बैसे ही आ जाएगी तो यह भी एक बहुत ही बढ़िया अपने अपडेट किया है तांकि आपको इसके जो login करने में वो ह परशानी ना हो और आपका जो है वो प्रॉपर सारा system चलता रहे बढ़िया से जो भी suitable date format होगा software का यह देखेंगे अभी चेंज हो गया है 26 दिसमबर 2021 हो गया जो भी suitable format होगा वही software ने आपका convert कर देना है इसका हम one user one password लगा के इसको login कर देते हैं आपको पांच update बता चुके हैं सबसे पहला hydrates बता दिया है जो हमने अगर बेलो गयारा बने होंगे आपके वो लॉक हो जाएंगे आपके नहीं delete होगा नहीं edit होगा अब 3rd update आपको ब देखें उपर आपको screen दिख रही है milk diary management लिखा हुआ यहां पे लिखा हुआ है कि milkman लिख आएगा आपके बास यहां पे तो यहां पे देखें उपर लिखा हुए 23 12 दोहिया लिखी यहां पे आपको software की update वाली date है वी software आपका कौन सी date का है उसके बाद बहुत सारे अपरे updates की video आते हैं आपको पता चले और बाकि हमारे WhatsApp group के अंदर आप जोईन ही है तो आप हमें बिलकुल message करें कि हमारे WhatsApp group के अंदर हम जोईन भी करेंगे अपना number हमें कमेंट करें ताकि हम आपको जो है WhatsApp group के अंदर जोईन कर पाएं कि 7th update की तरफ लेके चलते हैं वो क्या होता था कि जैसे कई भाईयों के पास DPU लगे हुए हैं उनके पास क्या होता था DPU के अंदर DPU जैसे average के DPU होते हैं जा कोई भी और other DPU होते हैं तो DPU में क्या होता है कि जैसे यह मेरे पास एक भाई की लिस्टा ही है उनके पास क्या होता है कि यह पार्मर के नेम नहीं आते जैसे यह तो उपने तो बोते हैं सर की एक एक farmer का नाम चड़ाने में हमें problem होगी हमारा time waste होता है तो हमने एक बहुत ही बड़ी असस्टन कर दिया farmer नहीं के बिना भी software में डिरेक्ट आपका import हो जाए करेगा आपको कोई issue कोई परशानी वाली बात नहीं है आपने सिर्फ क्या है वो code आपके software के अधर बने होने चाहिए जैसे यहां पर मैं एक बना लेता हूँ farmer का जैसे second number हमारा farmer है second number का जैसे राजू बना लेता हूँ है एंटर करके मैंने इसको सेव कर दिया third नाम का बना लेता हूँ शाम तो देखेंगे आप आप आटमेटिकल जोवर इंट्रीज वी गया रहा है सारी प्रॉपर वे से आपके import हो जाएंगी जैसे यहां पे मैं import पे click करूँगा select करूँगा यहां पे अपने farmer list पे जाओंगा farmer list पे जाके यह file को मैं import करूँगा तो यह proper way में देखें प्रसेसिंग ले लिए हमने नाम नहीं चड़ाया नाम हमने farmer code आपका बना होना चाहिए तो देखेंगे आप यहां पे क्या है कि आपके farmer की जो है आपको है list है list आपको सारी proper way से आपको show होने लग जाएगी सारे farmers की वो मैंने दूसरी company login कर ली थी तो इस company के अंदर one number जो है farmer बंगा नहीं हो था इस कारण सॉफ्टर में आया नहीं अब इम्पोर्ट करूंगा यहां पर success करूंगा उक्के करके यहां पर update कर दूंगा यह जो इंट्रीज है यह 31,3,2,0,21 की है इस कारणी वहां पर आ रही तो यह भी बातों का थोड़ा सा दियान रखना है हमारे दिमाग से भी निकल जाता है जैसे मैं इसको नहीं डेट मे recording ही आपके आजाएं यहां पर जाएंगे हम अर्जिस्टर में जाएंगे अभी हम दवारा import करके अभी हम दवारा चेक करेंगे यहां पर गया मैं इंपोर्ड पर किया मैंने OK कर दिया मैं यहां पर 0,1,12 करके देखो सारे जो भी बिने की इंट्री थी राज्यू की इंट्र कि भी से तो यह भी एक बहुत ही बड़ी अपड़ित है कि आप जो है फार्मर नेम के बिना आपका डाता यहाँ पर सॉफ्टर में चड़ जाता है सै बाकि अगर आपको और अधर पक्नि यूज करते हो तो उसका आपको डाटा लिज़िस्टटर का करने तो हैं यहां पर सब्सक्राइब कर सकते हो कोई भी आपका अदर सॉफ्टर है तो आपका डाटा सारा इधर अपने अपने सॉफ्टरी के नदर आजाएगा आप